दिन भर से शुरू बारिश के कारण वेना नदी में बाढ़ आ गई। इस दौरान नदी के बीच स्थित राधा कृष्ण मंदिर में एक मतिमंद व्यक्ति सो रहा था। मंदिर के आसपास पानी भर जाने से वह बाहर नहीं निकल सका। पुलिस को सूचना मिलते ही एसआरडीएफ के दस्ते ने दोपहर तीन बजे के करीब वहां पहुंचकर बचाव कार्य शुरू किया, जो शाम छह बजे तक चलता रहा। बचाव दल ने नाव की मदद से उस व्यक्ति को बाढ़ के पानी से सुरक्षित बाहर निकाला। सनद रहे कि रायपुर निवासी मुन्ना गुलाब बनिया मानसिक रोगी है। हमेशा की तरह गुरुवार की दोपहर 12 बजे घर पर भोजन करने के बाद वेना नदी पात्र में स्थित राधा कृष्ण मंदिर में विश्राम करने गया था। दोपहर दो बजे से झमाझम बारिश शुरू हो गई। दो घंटे के भीतर ही वेना नदी उफान पर आ गई। राधा कृष्ण मंदिर वेना नदी के बीच में होने से बाढ़ के पानी से घिर जाता है। गुरुवार को पानी लगभग मंदिर की छत तक पहुंच चुका था। बाढ़ का पानी बढ़ने के बाद उसकी नींद खुली। नदी के किनारे कुछ ग्रामीणों ने उसे मंदिर के ऊपर शिखर पर बैठा देखा। उसके बाद में फंसे होने की सूचना मिलते ही थानेदार सरीन दुर्गे, पुलिस निरीक्षक सपना क्षीरसागर, तहसीलदार संतोष खांडरे, ग्राम सेवक प्रदीप वापिटकर घटनास्थल पर पहुंचे। इस बीच राज्य आपदा मोचन बल के सब इंस्पेक्टर अजय कालसर और सुजीत जम्बेली के नेतृत्व में तेईस जवानों की टीम मदद के लिए पहुंच गई। इसके बाद जवानों ने मोटर बोट की मदद से नदी में प्रवेश कर नाव को राधा कृष्ण मंदिर की छत के पास ले गए। उस व्यक्ति को छत से सुरक्षित निकालकर किनारे लाया गया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट। किनारे लाया गया।